मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूं कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो या वनडे एग्जाम हो आपके, इनके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। और इस तरह के जो संस्थान होते हैं ना, चाहे वो आपके राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, इनसे आपके एग्जाम में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप देख रहे हैं कि हम लोग बहुत सारे संगठनों को कवर भी कर चुके हैं। तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। आज की इस क्लास में हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बात करेंगे। इसे आप लोग इंग्लिश में national commission for scheduled tribes के नाम से जानते हैं। और आप देखेंगे कि पहले राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एक हुआ करते थे, आर्टिकल अनुच्छेद 338 के तहत। लेकिन आप देखेंगे कि नवासीवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना 2003 में, उसके माध्यम से संविधान में एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया था, 338 ए सम्मिलित किया गया था। और उसके हिसाब से आप देखेंगे कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की गई थी। और इसे आप लोग शॉर्ट में क्या कहते हैं, NCST कहते हैं। अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना कब की गई थी, तो एक डेट आपको याद रखना है, 19 फरवरी 2004 को। 19 फरवरी 2004। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और आप देखेंगे कि 2004 में इसकी स्थापना की गई और 338 में संशोधन करके इसकी स्थापना की गई है। और अब आप देखें 338 किससे संबंधित है? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। और नवासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के माध्यम से संविधान में एक नया अनुच्छेद जुड़ता है 338 से, एक किससे संबंधित है? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। और एक संवैधानिक निकाय है, याद रखिएगा। संवैधानिक निकाय कहने का मतलब क्या होता है? उस संस्था की स्थापना किसी अनुच्छेद में की गई है। जैसे मान लीजिए आपका जो भारतीय निर्वाचन आयोग है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, वो भी एक संवैधानिक निकाय है, संवैधानिक संस्था है। कैसे है? क्योंकि अनुच्छेद 324 को अगर आप लोग पढ़ें ना, आर्टिकल 324 को, तो उसमें चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। और सुप्रीम कोर्ट भी संवैधानिक संस्था है। संविधान 124, संविधान में आर्टिकल जो आपका अनुच्छेद 124 है उसे उठाकर पढ़िए आप लोग, वो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात करता है, ठीक है। और इस संशोधन द्वारा पूर्ववर्ती राष्ट्रीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग को दो अलग दो निम्नलिखित अलग अलग आयोगों द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है। ए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। अब आप देखिए, कोई संस्था स्थापित हो रही है, किसी संस्था की स्थापना हो रही है, तो कोई उद्देश्य भी तो रहता होगा। तो NCST को संविधान के अनुच्छेद 338 ए के तहत वर्तमान में प्रभावी किसी कानून या सरकार के किसी अन्य आदेश के अंतर्गत अनुसूचित जनजातियों एसटी को प्रदान किए गए विभिन्न सुरक्षा उपायों के कार्यान्वयन की निगरानी का अधिकार दिया गया है। और NCST यह आकलन करने के लिए भी अधिकृत है कि ये सुरक्षा उपाय कितने अच्छी तरह काम कर रहे हैं। और अगर हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की संरचना देखें तो इसमें एक अध्यक्ष होता है, क्या एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, तीन अन्य सदस्य होते हैं। टोटल आप देखिए पांच मेंबर होते हैं एक तरह से, एक अध्यक्ष हो गया, एक उपाध्यक्ष हो गया और तीन अन्य सदस्य हो गए, जिन्हें राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुहर के तहत अधिपत्य द्वारा नियुक्त करेगा। इसमें एक महिला सदस्य का होना अनिवार्य है। किसका? एक महिला सदस्य का होना भी अनिवार्य है। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और अन्य सदस्य तीन वर्ष की अवधि के लिए पद धारण करते हैं। इनका कार्यकाल तीन साल का रहता है। और अगर हम लोग देखिए अध्यक्षों की बात करें ना, तो पहले अध्यक्ष थे कुंवर सिंह टेकाम, ठीक है, और वर्तमान में कौन है? हर्ष चौहान, हर्ष चौहान, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और अध्यक्ष को केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के दर्जे के समकक्ष माना गया है। इसमें उपाध्यक्ष को राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त है। अन्य सदस्य भारत सरकार के सचिव दर्जे के होते हैं। सदस्य दो से अधिक कार्यकाल हेतु नियुक्त के लिए पात्र नहीं होते हैं, याद रखिएगा, दो सदस्य दो से अधिक कार्यकाल के लिए, दो के लिए तो हो सकते हैं। अगर हम लोग एन NCST के कर्तव्य और कार्य देखें, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के कर्तव्य और कार्य देखें, तो संविधान या किसी अन्य कानून या सरकार के किसी आदेश के अधीन अनुसूचित जनजातियों के लिए प्रदत्त सुरक्षा उपायों से संबंधित सभी मामलों की जांच एवं निगरानी करना, अनुसूचित जनजातियों को उनके अधिकारों और सुरक्षा उपायों से वंचित करने के संबंध में विशिष्ट शिकायतों की जांच करना, अनुसूचित जनजातियों के सामाजिक आर्थिक विकास की योजना प्रक्रिया में भाग लेना और सलाह देना और उनके विकास की प्रगति का मूल्यांकन करना। आयोग सुरक्षा उपायों के संचालन के बारे में राष्ट्रपति को प्रतिवर्ष आवश्यकता अनुसार रिपोर्ट प्रदान करेगा। इन रक्षा उपायों के प्रभावी कार्यान्वयन हेतु संघ या किसी राज्य द्वारा किए जाने वाले उपायों के बारे में किसी ऐसी रिपोर्ट में सिफारिश करना भी इसका काम है NCST का। और राष्ट्रपति संसद द्वारा बनाई गई किसी विधि के उपबंध के अधीन रहते हुए नियम द्वारा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण, कल्याण, विकास और उन्नति से संबंधित किसी अन्य कृत्य का निर्वहन कर सकता है, कर सकेगा, ठीक है। अगर हम लोग देखिए, ये तो आयोग की बात हो गई। अगर हम लोग भारत में अनुसूचित जनजातियों से संबंधित प्रावधान देखें तो भारत का संविधान अनुसूचित जनजातियों की मान्यता के मापदंड को परिभाषित नहीं करता है। 1971 की गणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति को, जनजातियों को बहिष्कृत और आंशिक रूप से बहिष्कृत क्षेत्रों में रहने वाली पिछड़ी जनजातियों के रूप में जाना जाता है। 1935 में भारत सरकार अधिनियम ने पहली बार प्रांतीय विधानसभाओं में पिछड़ी जनजातियों के प्रतिनिधियों का आह्वान किया था।
और आज अगर आप लोग देखें ना तो अपनी अगर किसी ने संस्कृति बना के रखी हुई है तो वो जनजातीय हैं, वो आदिवासी हैं। इनके क्षेत्र में आप लोग जाके देखिए, अपनी पुरानी परंपरा के हिसाब से रह रहे हैं। जंगलों को ये अपना एक तरह से पूजते हैं, धरती माता को पूजते हैं और रहते हैं। आप देखेंगे अगर हम लोग संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ छियासठ पच्चीस छियासठ में यह केवल अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित करने हेतु प्रक्रिया निर्धारित करता है। और इसमें आप देखेंगे कि अनुसूचित जनजातियों को ऐसी आदिवासी जाति या आदिवासी समुदाय या इन आदिवासी जातियों और आदिवासी समुदायों के भाग या उनके समूह के रूप में परिभाषित किया गया है जिन्हें इस संविधान के उद्देश्यों के लिए अनुच्छेद 342 में अनुसूचित जनजातियां माना गया है। अगर अनुच्छेद 342 एक अगर आप लोग देखें तो ये राष्ट्रपति किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के संबंध में वहां उसके राज्यपाल से परामर्श करने के पश्चात लोक अधिसूचना द्वारा उन जनजातियों या फिर जनजातीय समुदाय अथवा जनजातीय तथा जनजातीय समुदायों के भागों या उनके समूहों को विनिर्दिष्ट कर सकेगा। इसमें आप देखिए पांचवी अनुसूची देख लीजिए, संविधान की पांचवी अनुसूची। यह छठी अनुसूची में शामिल राज्यों के अलावा अन्य राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण हेतु प्रावधान निर्धारित करती है। और छठी अनुसूची में आप देखते हैं कि यह असम, मेघालय और त्रिपुरा, मिजोरम में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है आपकी छठी अनुसूची। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये जरूर याद रखिएगा। इसे आप लोग वैधानिक प्रावधान देखते देखें तो अस्पृश्यता के विरुद्ध नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 हो गया। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी हो गया। पंचायत और वन अनुसूचित क्षेत्र तक विस्तार अधिनियम पेशा उन्नीस सौ छियानवे हो गया। अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 हो गए। ये वैधानिक प्रावधान हो गए आपके। तो आप लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग और उससे अनुसूचित जनजातियों के लिए जो प्रावधान है, वैधानिक प्रावधान है, जो संवैधानिक प्रावधान है, उनके बारे में इतनी जानकारी आप लोग अपने पास रखिएगा। अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो जरूर आप लोग क्या दे पाएंगे, आ, क्या दे पाएंगे, आंसर दे पाएंगे, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। और 338 ए आप लोगों को याद रखना है, इसके तहत ही राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की बात की गई है। और पहला आयोग आप देखते हैं कि 2004 में कुंवर सिंह की अध्यक्ष के रूप में गठित किया गया था, ठीक है। और दूसरा आयोग आप देखिए 2007 में उर्मिला सिंह की अध्यक्षता में, तीसरा आयोग का गठन 2010 में राम रामेश्वर उरांव के अध्यक्ष के रूप में। ये मतलब आप देखिए अध्यक्षों के क्रम में देखा जा रहा है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।